जनता के शोषण का माध्यम।
जी।
कहते हैं हमारे देव को पूजापा चढ़ाओ, तुम्हारी मन्नत पूरी होगी। बेचारे हमारे गरीब लोग पेट पट्टी बांध कर दो पैसे कमाते हैं और जाकर के जब वो मंदिर में चढ़ाते हैं तो क्या वो देवता हाथ आगे करके उठाता है उसको? नहीं। क्या देवता के बैंक अकाउंट में जाते हैं वो पैसे? नहीं। जाते किसके पास हैं? जो वहाँ का पुरोहित होता है, वो उ, उसी की जेब में जाते हैं। खाने का सामान हो या नगद माल हो, तो ये जो पैसा तो बड़ी गंदी चीज़ है। क्यों लोग इसको मुंह में भी ले लेते हैं। ये जो बेचारा सुलभ शौचालय वाला है, वो जो अंदर से टॉयलेट कर करके आता है, उन्हीं से लेता है ना वो पैसा। तो ये तो गंदी चीज़ है। आदमी के गंदी जगह भी जाती है, शमशान भूमि में भी जाती है, वहाँ जाती है। तो ये गंदी चीज़ तो मंदिर में चढ़ानी चाहिए नहीं। मंदिर में चढ़ाना है और सबसे बड़ा लाभ कमाना है तो पुष्प चढ़ाइए, फूल चढ़ाइए। पैसा तो मंदिर में चढ़ाना ही नहीं चाहिए कभी। इससे क्या है, देवता गण नाराज हो जाते हैं, रुष्ट हो जाते हैं और फिर अभिशाप दे देते हैं। तो अभिशाप से बचना है तो मंदिर में जाइए, श्रद्धा से जाइए, अंदर जाने दें तो ठीक है, नहीं तो दूर से प्रणाम कीजिए, पर पैसा कभी मत दीजिए, संपत्ति कभी मत दीजिए। उनको क्या दीजिए? पुष्प दीजिए। द्रविड़ भाषा में एक शब्द है पूजा। ये हमारे पाली भाषा में भी जो पूजा आया है, ये संस्कृत में, ये वहीं से आया है। और उस का अर्थ क्या है पूजा का? पूजा का अर्थ है किसी के सम्मान में पुष्प अर्पित करना। असली सम्मान तो पुष्प अर्पित करने का है ना। ये देवताओं को जो आप पैसे चढ़ाते हैं और गंदगी का प्रतीक चढ़ाते हैं, ये तो पंडितों के घर में जाता है, पुरोहितों के घर में जाता है, और जो भी उसका मालिक है पूजा स्थल का, उसके घर में जाता है। और हम ठगे जाते हैं, मिलता हमें कुछ नहीं। और जिन तैंतीस करोड़ देवी देवताओं की आप बात कर रहे हैं ना, ये कंसेप्ट भी बौद्धों से लिया है इन्होंने, क्योंकि बौद्धों में एक शब्द है तिरतीस कोटि देवता। हमारे यहाँ देवता और इनके यहाँ देवता में अंतर है। हम शील सदाचार युक्त व्यक्ति को देव कहते हैं और इनके यहाँ देवता कोई ऐसा है जो आसमान में रहता है, कोई अनर्थ कर सकता है, किसी का फायदा कर सकता है।
जी।
तो ये जो हमारे तिरतीस कोटि देव हैं, जिसको तुषित लोक में रहना मानते हैं, वो व्यक्ति को सदाचार के मार्ग पर प्रशस्त करने के लिए कुछ अवधारणाएं घड़ी गई, उन्हीं की नकल करके इन्होंने तैंतीस करोड़ देवी देवता बना लिए। तो वो किसी काम के नहीं हैं। हमारे बौद्ध धर्म में कोई देवता किसी को देता नहीं है, किसी का नुकसान भी नहीं कर सकता। व्यक्ति अपना लाभ और अपना नुकसान अपने कर्मों से खुद करता है, यही बौद्ध धर्म है। किसी से हमारी कोई अपेक्षा नहीं, हमें जो मिलेगा इन हाथ का किया हुआ मिलेगा। अगर हम अपना खोएंगे तो अपने आचरण के बलबूते पर खोएंगे, अपने दुराचार के बलबूते पर खोएंगे। इसलिए बुद्ध जो बात करते हैं व्यक्ति के चरित्र निर्माण की बात करते हैं, और जो सबसे ऊंचे चरित्र के व्यक्ति होते हैं उन्हीं को देव कहा गया, देवता कहा गया। अब आप देखेंगे जब भगवान बुद्ध अम्रपाली के अम्बवन में गए और वहाँ अम्रपाली आकर उनसे कहते मेरे घर का भोजन स्वीकार कीजिए, कल मैं तो बड़ी धन्य हो गई, आप मेरे बगीचे में आए। उन्होंने वो स्वीकार किया, मगर जब वहाँ से वो वापस आ जाती है, उसके बाद में लिच्छवी राजकुमार वहाँ जाते हैं, रास्ते में अम्बपाली को मिले, वो कहते हैं अरे तू इतनी फूली कैसे समा रही है, तेरा रथ तो बड़े तेज जा रहा है, हमारे से टकराते हुए जा रहा है। तो वो कहती है कि मुझे भगवान बुद्ध ने कल मेरे घर का भोजन ग्रहण करना स्वीकार किया, मेरी बहुत बड़ी उपलब्धि।
जी।
तो राजकुमार कहते हैं हे अम्बपाली, ये निमंत्रण तू हमें दे दे, हम तुझे बहुत भारी इनाम देंगे।
जी।
वो कहते हैं तुम क्या मुझे इनाम दोगे, तुम वैशाली भी मेरे नाम करोगे तो ये निमंत्रण मैं तुम्हें ना दूंगी। तो वो राजकुमार जब बुद्ध के पास जाते हैं, बड़े काम की बात है, जब वो राजकुमार बगीचे में घुसते हैं, अम्बवन में घुसते हैं और बुद्ध की तरफ जा रहे हैं, तो बुद्ध आनंद को संबोधित करके देखे कहते हैं कि हे आनंद, जिन्होंने देवता ना देखे हो तो देख लो। वो उनको देवता कहते हैं वज्जी राजकुमारों को। कारण क्या है कि जो सात अपरिहार्य कारण हैं, जो प्रत्येक व्यक्ति की कामयाबी के सूत्र होते हैं, वो उनका पालन करते थे। भगवान बुद्ध कहते हैं ना, वत्सकार को संबोधित करके आनंद को कहते हैं कि जो लोग मिलकर बैठते हैं, मिलकर निर्णय लेते हैं, मिलकर पालन करते हैं, अपनी महिलाओं की रक्षा करने में समर्थ होते हैं, अपने बुजुर्गों का सम्मान करते हैं, अपने पूर्वजों का आदर करते हैं, वो देव पुरुष होते हैं। यह देवता की परिभाषा बुद्ध के अनुसार। तो वो उनको कहते हैं ये देव आ रहे हैं, मगर इनके देवता तो बस पूछो मत, जनता के शोषण का माध्यम।
जी।
कहते हैं हमारे देव को पूजापा चढ़ाओ, तुम्हारी मन्नत पूरी होगी। बेचारे हमारे गरीब लोग पेट पट्टी बांध कर दो पैसे कमाते हैं और जाकर के जब वो मंदिर में चढ़ाते हैं तो क्या वो देवता हाथ आगे करके उठाता है उसको? नहीं। क्या देवता के बैंक अकाउंट में जाते हैं वो पैसे? नहीं। जाते किसके पास हैं? जो वहाँ का पुरोहित होता है, वो उ, उसी की जेब में जाते हैं। खाने का सामान हो या नगद माल हो, तो ये जो पैसा तो बड़ी गंदी चीज़ है। क्यों लोग इसको मुंह में भी ले लेते हैं। ये जो बेचारा सुलभ शौचालय वाला है, वो जो अंदर से टॉयलेट कर करके आता है, उन्हीं से लेता है ना वो पैसा। तो ये तो गंदी चीज़ है। आदमी के गंदी जगह भी जाती है, शमशान भूमि में भी जाती है, वहाँ जाती है। तो ये गंदी चीज़ तो मंदिर में चढ़ानी चाहिए नहीं। मंदिर में चढ़ाना है और सबसे बड़ा लाभ कमाना है तो पुष्प चढ़ाइए, फूल चढ़ाइए। पैसा तो मंदिर में चढ़ाना ही नहीं चाहिए कभी। इससे क्या है, देवता गण नाराज हो जाते हैं, रुष्ट हो जाते हैं और फिर अभिशाप दे देते हैं। तो अभिशाप से बचना है तो मंदिर में जाइए, श्रद्धा से जाइए, अंदर जाने दें तो ठीक है, नहीं तो दूर से प्रणाम कीजिए, पर पैसा कभी मत दीजिए, संपत्ति कभी मत दीजिए। उनको क्या दीजिए? पुष्प दीजिए। द्रविड़ भाषा में एक शब्द है पूजा। ये हमारे पाली भाषा में भी जो पूजा आया है, ये संस्कृत में, ये वहीं से आया है। और उस का अर्थ क्या है पूजा का? पूजा का अर्थ है किसी के सम्मान में पुष्प अर्पित करना। असली सम्मान तो पुष्प अर्पित करने का है ना। ये देवताओं को जो आप पैसे चढ़ाते हैं और गंदगी का प्रतीक चढ़ाते हैं, ये तो पंडितों के घर में जाता है, पुरोहितों के घर में जाता है, और जो भी उसका मालिक है पूजा स्थल का उसके घर में जाता है, और हम ठगे जाते हैं, मिलता हमें कुछ नहीं। अगर किसी देवता से आशीर्वाद के स्वरूप कुछ मिलना है तो भैया अब पहले की तरह नहीं चाहिए हमें। हमें चाहिए अब चेक, हमें चाहिए ड्राफ्ट, हमें चाहिए ट्रांजैक्शन एंट्री चाहिए बैंक में। ऐसे नहीं जाओ देवता की कृपा हुई तुम्हारा काम चल जाएगा, काम मेरी मेहनत से चल रहा है, श्रेय देवता महाराज को चला गया, ये अब नहीं चलने वाला। तो ये राष्ट्रपति भवन में भगवान तथागत सम्यक संबुद्ध की जो मूर्ति है, ये इसको कहते हैं अंग्रेजी में जो आर्टिस्ट लोग हैं, कलाकार लोग हैं, सांस्कृतिक लोग हैं, वो कहते हैं स्टैंडिंग मास्टरपीस ऑफ बुद्धा। मतलब भगवान बुद्ध की खड़ी हुई सबसे उत्कृष्ट, सबसे श्रेष्ठ, सबसे सुंदर प्रतिमा। और ये जो खड़ी है ऐसे हाथ करके, इसे मुद्राओं की श्रेणी में यह हाथ ऐसे किया हुआ आता अभय मुद्रा। अभय मुद्रा का मतलब क्या है कि बुद्ध के पास जाते हुए भय मत खाना। ये किसी को बद्दुआ नहीं देते, किसी को गाली नहीं देते, किसी को शाप नहीं देते, और कभी भी जाकर इनकी शरण में आप नतमस्तक हो सकते हैं, उनसे सवाल कर सकते हैं। दूसरी जगह सवाल पर प्रतिबंध है। बुद्ध की सबसे बड़ी ताकत यह है कि आओ और हमसे सवाल करो, और वो सवाल मॉब लिंचिंग से तो वो सवाल करने का काम रोका जाता है ना। ये बुद्ध कहते हैं आओ और मुझसे सवाल करो। एक आया था, ग्रीक का राजा आया था, भारतवर्ष में पेशावर में आया था, और वो यहाँ का राजा बन गया। उसने ललकारा कि कोई है इस जम्बू द्वीप में तो आके मुझसे तर्क करे, कोई नहीं मिला। तो उसको कहना पड़ा कि इस जम्बू द्वीप की झूठी ख्याति है, यहाँ कोई, कोई यहाँ विद्वान ही नहीं है, कोई यहाँ तर्क करने लायक ही नहीं है, ये काहे का जगत गुरु कहलाएगा। तो तब एक बौद्ध भिक्षु भंते नागसेन आए और उन्होंने उनकी सारी शंकाओं का समाधान किया। और शंकाओं का समाधान कैसा किया कि वो अंततोगत्वा उस भंते नागसेन के महाराजा मिलिंद, जो जिसका नाम तो मिलांडर था, जो ग्रीक का था, और यहाँ आकर जब उनका शिष्य हुआ तो उसका नाम हो गया मिलिंद। वो उनके चरणों में पड़ गया और कहने लगा, अब मैं जीवन पर्यंत आपका शिष्य बन के रहना चाहता हूँ।
अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन बिल्कुल भी दबाना ना भूलें ताकि सभी लेटेस्ट खबरें पहुंच सकें आप पे सबसे पहले।